गाइस, angel one से जो आपने बैलेंस को withdrawal किया था उसे कैसे कैंसिल किया जाता है, आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि जो angel one ब्रोकिंग से आपने बैलेंस withdrawal किया था, ट्रेडिंग हो गया या फिर मेन बैलेंस हो गया, जो भी आपने withdrawal किया था उसे यहाँ पे कैंसिल करना चाहते हो। अब आप जो है उसे withdrawal नहीं करना चाहते हो तो कैसे कैंसिल करोगे। यहाँ पे सबसे पहले आपको जो angel one की एप्लीकेशन है इसको ओपन कर लेना है। इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपने अभी तक डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया है तो कर लीजिए। उसके बाद में इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पे बेसिकली आपको जो पासवर्ड है वो जो angel one में ब्रोकिंग में जो एमपिन आपने बनाया था वो यहाँ पे एंटर करना है, तो वो यहाँ पे हम एंटर कर देंगे। जैसे ही एंटर करोगे इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा। अब गाइस आपको करना क्या है, जो बैलेंस को आपने withdrawal किया था उसे कैंसिल करने के लिए नीचे में अकाउंट्स का एक ऑप्शन आपको शो हो रहा होगा, इस अकाउंट्स पे आपको क्लिक कर देना है। Then इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे जो बैलेंस का सामने withdrawal लिखा रहा है इस पे हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे withdrawal पे क्लिक करेंगे और इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा। अभी आपको करना क्या है, नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है इसको, और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा फंड ट्रांजैक्शन, इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही इस पे क्लिक करोगे इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे फंड withdrawal ऑप्शन पे आपको आ जाना है। उसके बाद में यहाँ पे जो बैलेंस आपने जो withdrawal के लिए डाला था वो पेंडिंग में है, तो इसे आप कैंसिल करना चाहते हो तो सिंपल सा इस पे क्लिक कर देना है। इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा। आने के बाद में कितना अमाउंट डाला था, एक रुपये, withdrawal अभी पेंडिंग में है, बैंक हमारा ये है और ट्रांजैक्शन डेट हमारी ये है। तो इसे हम कैंसिल करेंगे तो कैंसिल रिक्वेस्ट पे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। जैसे ही कैंसिल रिक्वेस्ट पे क्लिक करेंगे ये बोल रहा है कि क्या आप जो है इसे कैंसिल करना चाहते हो या फिर डिसेबल करना चाहते हो। अगर आप बाई चांस गलती से क्लिक हो गए तो डिसेबल कर सकता हो, लेकिन आप जानबूझ के कैंसिल करना चाहते हो कि भैया ये जो है मुझे withdrawal नहीं चाहिए अकाउंट में, इसी में रहने देता हूँ, तो कैंसिल रिक्वेस्ट पे हम क्लिक करेंगे। एक बार से फिर से ये बोलेगा कि क्या फिर से आप जो है श्योर हो यहाँ पे कैंसिल करना चाहते हो, तो हम यहाँ पे फिर से यस पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप यस पे क्लिक करोगे, अब गाइस यहाँ पे हमने कैंसिल कर दिया है। हमारा फंड यहाँ पे पेंडिंग आ रहा था जो कैंसिल हो चुका है। उसके बाद में अगर हम दोबारा से इसे ओपन करेंगे तो यहाँ पे फंड जो है हमारा कैंसिल हो चुका है कि आपका जो फंड है withdrawal वो कैंसिल हो चुका है। अब क्या करेंगे, हम होम स्क्रीन पे आ जाएंगे।
यहाँ पे हमारा जो बैलेंस नौ रुपये था, आठ रुपये था, वो अब नौ रुपये हो चुके हैं और बैलेंस को हमने यहाँ पे जो क्या है कैंसिल कर दिया है। तो इस तरीके से आप जो withdrawal अमाउंट है उसे कैंसिल कर सकते हैं। अब आप समझ चुके होंगे कि angel broking से किस तरीके से जो फंड को जो withdrawal है उसे कैसे कैंसिल किया जाता है। अगर कोई भी आपकी समस्या है, then trading से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है, तो आप कमेंट कर सकते हैं, हम आपका कमेंट का रिप्लाई ज़रूर देंगे। जैसे कि कोई समस्या हो चुकी है then आप उससे घबरा चुके हैं तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम आपकी मदद ज़रूर करेंगे।